आदिन नादाना विर्मनी सिखा पदंसमादियामी कामे से लिचाचारा विर्मनी सिखा पदंसमादियामी जै भीम नमगुताय, जै सम्विधान वीदा पिपल समर्संग में आप भीका सागत है वीदा पिपल समर्संग है क्या एक SC, ST, OBC और संविधान की मूल भावना का सम्मान करने वाली समान विचारधारा के लोगों का एक व्रहत पज़वार है जिसे संग कहते हूँ हमारे संग की विशेष्टा है कि यहां सभी लोग समान रुप से सम्मान पाते है संग में कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है कोई व्यक्ति चाहे वो मजदूर है, किसान है, बेरोजगार है किसे भी स्थिति में है अत्वा कोई उच्पदर्स अधिकारी, कितना ही बड़ा कोई अधिकारी हो चाहे मंत्री हो, लेकिन सभी का बड़ाबर समान होता है सभी के विचारों को समान रुप से मानिता मिलती है सभी एक साथ बैटते हैं, एक साथ खाते हैं अर्थाद संग में कोई VIP कल्चर नहीं है कोई अध्यक्ष सच्चिव मंत्री आधी कोई भी हमारे संग में नहीं है कोई मंच माला नहीं है किसी तरह क्या कोई सद्धसिता शुट नहीं लिया जाता है कोई चंदा पर्ची कटने का कोई प्रावधान नहीं है पैसे का कोई लेंदे नहीं होता है हमारा प्रयास है कि हम आ इसा ना करें जिससे आपस में आविश्वास बढ़ें। सबसे पहला हमारा उडश यही है कि हम पारदर्शता बढ़त बढ़ती और हमारे बीच में कोई भी मत बहे दिया, मन भेत ना हूँ। संग की आविश्यक्ता क्यों पढ़ी। संग निर्मार की इसलिए आवश्यक्ता पढ़ी। क्योंकि संग जो होता है वो एक बहुत मजबूत इस्तिती में होता है। संग का मतलब यह होता है कि जो उससे जुड़ा व्यक्ती यह उमीद की जाती है कि वो अपने विचारों में साथिक हो, जूट ना बोले। किसी भी तरह के गलत आचरण में वो ना पड़ा हो। यह जो इसकी मूल अवधाना है, कॉंसेप्ट है, वो संविधान की मूल भावना के बिल्कुल उसके अनकूल है। अर्थाज जो संविधान की मूल भावना है वास्तों में संग से ही ली गई है। यह संग हमारा बहुत पुराना संग जैसे कहा जाता है कि बुद्ध के समय से संग था। लेकिन जब हम बटने लगे तो हम शून की तरफ बटने लगे आज माइनस में पहुँच गए है। हम सब जानते हैं पहले भी हम ने यह बात इस पर चर्चा किये कि देखे हम जो सुनते आए हैं बच्पन में बारत एक सोने की चुरिया था। मतलब यह नहीं कि कोई सोने की चलिया पेड़ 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 बैठती इसका मतलब क्या है हम अपनी विचारधारा से इतने उन्नत थे हमारी संसकार इतने उन्नत थे हम इतने सम्रदिशीन थे कि हम तो जहां सी सब पॉस्टिविटी होती है वहां हम मेशा आटोमेटिकली एक सम्रदि आती है संपनता आती है तो ऐसा हमारा संग था लेकिन जब यह संग पूटा तो धीरे-धीरे हम किसी स्किति में पहुत गया ही किसी को बताने की आवश्रक्ता नहीं समझती हूं क्योंकि जैसे-जैसे हम इत पड़ोस का घर जल रहा है हमें क्या मतलब है हम तो खापी रहे हैं यह भावना जो है इस भावना में हमें खोकला कर दिया है हम इतने आत्म मुद्ध या अपने मतलब अपने तरफ आत्म केंद्रित हो गए कि हम दूसरे से कोई मतलब हमने नहीं रखा और उसका नतीजाज ह दोस्तों हमारा परवार है हमारा परवार तभी सुकी है जब हमारा पडोसी भी सुकी हमारा समा सुकी है तो जब हम इतनी दैनी इस सिती में आ गए तो हमें यह सुचना पड़ा कि आखिर वजह क्या थी और तब यह मैसूस हुआ कि हम कहां गलत थे अब यह प्रयास हो रहा ह और इसके लिए हमारा एक जो पुना बहुत आवश्यक है वो सारे जंगल वो सारे जमीन वो सारे जो ये विरासत है नदी नहर ये सब पर हमारा नदी पहाड सब चीज़ों पर हमारा ही अधिकार हुआ करता था लेकिन आज देख रहे हैं किस तरह से हमारे लोगों को मतलब किस हम लोग यहां इकठे होती हैं इस पर मनन करने के लिए हम यहां पर इकठे होती हैं और सबसे जानकारी लेते हैं कि हम आखिर किस तरह से एक जुट हो पाएं किस तरह से अपनी प्रतिष्टा को प्राप्त कर पाएं देखिए एक प्रसंग मैंने आपको बताया था शेर हमें परिशान करता है किसी भी चीज का डर हमारे मन में डर बैठा रहता हम अगर जिस दिने जब कही बार आपने सुना होगा कि कहीं खेत पर किसी इतने शेर ने अटेक किया लेकिन सब दोड़ पड़े खेत वाले चारों तरब से जब दोड़ती हैं तो फिर वो शेर को भा रहे है वो उसे टार्गेट करता है और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सारे जो है जानवर वापस जब उसे शेर पर अटेक करती है तो उसेर को भागना पड़ता है बस हमें यही करना है कि हम जो है अपने मन पर किसी हवा को हावी ना होने दे हम परसपर एक दूसरे का सहयोग करें जिस पी तरह से हम एक दूसरे का सहयोग कर सकते हैं तो जो हवा क्या होता है ये एक मनोबाग्यानिक दबा होता है हमारे सेहन में है ना कि डर और वो जो डर है ये वो किसी भी दबा से नहीं जाता है वो डर जाता है सिर्फ केशोरेंज से यह हमारा मनोबल बढ़ता है तब जब हमारे साथ हमारा समाज कड़ा होता है हमारे अपनी लोग खड़े रहते हैं तो बस यही बहुत चोटा सा कॉंसेप्ट है जूरना है और जूरना है यह आप कहीं भी देखे चाहे हो जानवर हो चाहे प्रकरतिव हर जगह हमें यह संदेश मिलता है किसी भी गाउं में जिस समाज के लोग ऐसा नहीं अभी भी कुछ एक का दुका ही सही लेकिन ऐसे गाउं हैं जहां पर हमारी लोग काफी अच्छी स्थिती में हैं क्योंकि वहां पर वो लोग आपस में कुछ नहीं कर पाएंगे तो प्लीज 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 आप सभी से मेरा यह आग्र है कि इस बात को समझें जरूरत को समझें कि हमें एक दूसरे के साथ बने रहनी की क्यों जरूरत है आप क्या है बहुत सारे संगटन में देखती हूं कि जातियों के अधार पर अपने- पराई लड़ना पड़े तो आप सूछिए उसमें हर कई सारे संगटन भी थे बहुत सारी जातियों के लोग भी थे और हम सुच रहें हम एक जाती बना लेंगे और उसका संगटन बना लेंगे हमें हमारे अधिकार मिल जाए यह सारी बाते दिमाग से बिलकुल निकार जै भीम नमो भुद्धे, जै संविधान। जै संविधान। इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है। उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं। बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद। अन्यवाद। सरनं गच्छामु संगं सरनं गच्छामु तूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामु दूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामु तूंतियं पी धम्ममर सरनं गच्छामु दूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामु तूंतियं पी संगं सरनं गच्छामु दोगियं पी सन्यम सर्मं कच्छामी तरतियं पी बुद्धम सर्मं कच्छामी दोगियं पी दम्मम सर्मं कच्छामी तरतियं पी दम्मम सर्मं कच्छामी पिसन्दम सर्णम तर्शामी साथो साथो साथो